Hi friends, welcome back to our channel. And कैसे हैं आप सभी लोग? तो आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि कैसे हम ये ब्यूटीफुल सा लटकन अपने घर में बना सकते हैं with the useless and waste material. तो let's start without any delay.
बनाने के लिए हमें बेसिकली ये थोड़ा सा नेट फैब्रिक चाहिए। इसके हमने राउंड राउंड इस तरीके के कोन्स बनाने के लिए राउंड पैटर्न में काट लिया है इस नेट को। You can see हमने बहुत सारे ये राउंड्स काट के रखे हैं। मैं अभी दिखाती हूँ आपको इसको मैंने कैसे काटा। तो ये कुछ इस तरीके के कोन्स हम बनाएंगे कि ये फैब्रिक को, नेट फैब्रिक को राउंड में काट कर। Then we will need this डोरी। इसी में हम ये लटकन बनाने वाले हैं। ये मार्केट में मिल जाती है और बहुत ही अफोर्डेबल कॉस्ट पे मिल जाती है। आई I mean mean, ये पूरा रोल मुझे बीस रुपये का मिला। इसमें काफ़ी I guess nine metres के करीब uh, आपको मिलेगी ये डोरी। तो बहुत सारे ब्लाउजेज या लहंगा आपको बनाने हैं तो उसमें लग जाएगी। Then we will need a fabric. कोई भी आप एम्ब्रॉयडेड फैब्रिक ले सकते हो इस तरीके का। इसके हमने स्क्वायर काट के इस तरीके से स्टिच कर लिया है इसको। और इसमें ना यहाँ पे एक जगह पे हम थोड़ा सा स्पेस छोड़ देंगे। मैं आगे वीडियो लगा दूंगी जिसमें आपको पता चले कि हमने ये कैसे बनाए। तो एक यहाँ पे होल रहेगा जिससे हम को कोई भी waste fabric फिल कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे ये फैब्रिक ले रखी है, इसको अभी हम इसके अंदर फिल करके इसको एक छोटा सा पिलो का लुक देंगे। तो ये उस पर्पज़ से मैंने ये बना रखे हैं। Then we will need some waste waste क्या कुछ आपके पास मोती या कुछ इस तरीके का गोल्डन सामान पड़ा हो तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। हमने ये दो चक्री ले रखी हैं और ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा फैब्रिक ले रखा है। Let's see हम इनको कैसे यूज़ करते हैं। तो this is all we need.
तो पिलो बनाने के लिए आपको वो एम्ब्रॉयडर्ड वाला फैब्रिक जो है उसको रेक्टेंगुलर शेप में काट लेना है। एंड ये हमारा थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट था इसलिए हमने इसको लाइनिंग के साथ स्टिच किया है। And you can see stitch करने के बाद हम आगे से थोड़ा सा स्पेस छोड़ देंगे जिससे हम उसको सीधा करने में आ, आसानी से सीधा कर सकते हैं। तो ये हमारी पिलो तैयार हो गई है। Now rounds जो हमने नेट के काटे थे वो इस तरीके से काटेंगे जैसा आपको वीडियो में दिख रहा है। इस तरीके से हम राउंड्स काट लेंगे तो काफ़ी सारे राउंड्स एक साथ कट जाते हैं as you can see here. And अब हमारी जो पिलो बनी हुई है उनमें फिलिंग कर लेते हैं। एंड पिलो का जो ये छेद है उसका कॉर्नर लेके हम डोरी में इस तरीके से स्टिच कर देंगे। बाकी अब जो हमारा एक्स्ट्रा नेट फैब्रिक लिया हुआ था हमने उसका एक फ्लावर बनाएंगे इस तरीके से, जैसा आपको वीडियो में दिख रहा है। छोटे छोटे टाँके लगा के एक राउंड राउंड करके हम फ्लावर बना देंगे और ये बहुत ही सुंदर लुक देता है। You can see in the video, हमने अभी दिखाया हुआ है इसको। तो इस तरीके का फ्लावर आपका बन जाएगा। फिर जो हमने चक्री ली थी उससे हम फ्लावर का जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको कवर कर देंगे ताकि वो जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है पीछे वाला वो ना दिखे। इस तरीके से ये फ्लावर बन जाएगा। फिर हमारे पास जो गोल्डन मटेरियल था उससे हम कुछ कुछ डिज़ाइनिंग कर लेते हैं।
जैसे कि हमने इसमें मोती के साथ रॉड्स भी यूज़ करी हैं। अगर आप चाहो तो आपके पास रॉड्स नहीं हैं तो आप केवल मोती का यूज़ करके इस तरीके से लड़ी बना सकते हैं। ये लड़ी जब बन जाएगी तो इसको पिलो के बीचों बीच हमको टक कर देना है, स्टिच कर देना है नीडल के हेल्प से और इसको प्रॉपरली हमको यहाँ पे सिक्योर कर देना है। यू कैन सी कि इस तरीके से ये लगना चाहिए। अब हमने जो स्टार्टिंग में कोन्स बनाए थे, उनमें से हम कोन्स को इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे एंड दो तीन पीसेस कोन्स के लेके उनके कॉर्नर्स को एक साथ स्टिच कर देंगे। जैसे कि हम वीडियो में दिखा रहे हैं, आपको बस वैसे ही स्टेप्स फॉलो करने हैं। नाउ यू कैन सी हमने एक और लड़ी बनाई है नेट के कोन्स की, वैसे ही जैसे हमने पहले वाली बनाई थी। एंड इसको हम जो पहले वाली लड़ी है उसके साइड में स्टिच करेंगे। अभी आपको जैसे वीडियो में दिखता है से ठीक उसी तरीके से। लेट्स सी हमने इसको थोड़ा सा साइड में उसके स्टिच कर दिया है और ये बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं अभी से ही। अब इसी तरीके से हम इनके साइड साइड में और छोटे छोटे करते हुए लगा देंगे। नाउ यू कैन सी हमारा ये पूरा लटकन तैयार हो गया है और ये बहुत ही प्यारा लग रहा है। अगर आपको भी ये सुंदर लगा तो please like, share and comment on the video and subscribe to our channel for more such videos. फिर मिलते हैं with the new video, new idea. Till then take care, bye bye, see you.